तो मैम सफ़र कैसा रहा? आपने ये आपको शौक था या फिर आपने कुछ ट्रेनिंग की है? Tattoo बनवा लें और ये काफ़ी डेंजरस होता है बॉडी के लिए, क्या ये सही है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मेरी भी tattoo जो बॉडी है मैक्सिमम नियर अबाउट कोई सिक्सटी परसेंट टैटूड है, ठीक है।
हाँ, तो मैम सफ़र कैसा रहा? आपने ये आपको शौक था या फिर आपने कुछ ट्रेनिंग की है क्या? आपका भी चलेंगे आपकी पर्सनल लाइफ में तो थोड़ा सा बता देंगे। अब पूछना तो नहीं चाहिए, खैर हर बंदे की अपनी पर्सनल लाइफ होती है।
नहीं, अगर आपने पूछा है तो बता ही देते हैं। तो
सो गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से Jammu and Kashmir Market में और मेरा नाम है पंकज दत्ता। जैसा कि आपको पता है कि दिन भर काम यही है कि मुझे प्रमोट करना है अपनी लोकल मार्केट को और मेन मोटिव आपको कि नई नई जगह दिखाता हूँ और आपके बेनिफिट के लिए क्या हो रहा है जम्मू में, कहाँ पे क्या नई चीज़ है, उसके लिए आपको मैं लेके चलता हूँ अपने साथ। तो आज हूँ मैं Tattoo Den Gandhinagar Jammu में। सो गाइस, अभी जो आप स्क्रीन पे चेहरा देख रहे हैं ना, तो ये आपके लिए कुछ नया चेहरा नहीं है। मेरे को मेरे को तो यही लग रहा है कि ऑफ रोडिंग में आप इनके वीडियोस देखेंगे। प्लस दूसरी बात ये है कि इन्हीं के साथ रूपाली मैम होते हैं, इनकी बेटर हाफ, वो भी इनकी पूरी सपोर्ट करती हैं। और फिर भी बताना चाहूँगा, इनका नाम है मिस्टर अभी। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jammu and Kashmir market में। कैसे हैं आप?
बहुत बढ़िया सर, आप बताएं कैसे हैं?
मैं ठीक हूँ भैया। कैसा है कामकाज और कैसी इनोवेशन चल रही है? नया नया आपको कुछ हर रोज लाना पड़ता है।
बिल्कुल, हमारे पास नया बहुत कुछ है, तो ऐसी ऐसी सर्विस हमारे पास मिलती होंगी तो जो बाकी अभी किसी के पास नहीं होंगी। Tattoo के रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो बिल्कुल मेडिकेशन से चलती है, जो कि प्रिकॉशंस जो उसके होते हैं।
इसके अलावा जैसे टैटूज तो आप फेमस हैं ही हैं जम्मू में, ऑफ रोडिंग के लिए फेमस आप हैं, आप और आपकी थार। एनीवे, इसके अलावा जैसे आ, किसी को अनवांटेड हेयर रिमूव कराने हैं तो उसका क्या, उसके वो भी फैसिलिटी आप प्रोवाइड करा रहे हैं?
बिल्कुल, हमारे पास Permanenthairremoval भी है, परमानेंट tattoo removal भी है, बाकी स्कैल्प माइक्रो pigmentation भी है, सब कुछ है हमारे पास। आप एक बार स्टूडियो आएँ, विजिट करें।
तो स्टूडियो का नाम है Tattoo Den और एरिया है गांधीनगर नियर लक्ष्मी नारायण मंदिर। भैया ये तो हो गया बिजनेस की बात, अभी चलेंगे आपकी पर्सनल लाइफ में तो थोड़ा सा बता देंगे? अब पूछना तो नहीं चाहिए, खैर हर बंदे की अपनी पर्सनल लाइफ होती है।
नहीं, अगर आपने पूछा है तो बता ही देते हैं। तो
मेरा सवाल सबसे पहले आपसे ये है कि कैसे आपको सोचा कि जम्मू में ये चीज फेमस होगी? क्योंकि पहले जमाने में क्या होता था, जैसे हमारे दादा परदादा और नाना परनाना, उनके हाथ में ओम लिखा होता था, उसको हम tattoo नहीं बोलते थे, उसे हम कहते थे कुछ गुदवाया हुआ है, ठीक है, मेले से।
हाँ, गुदवाया हुआ मेले से।
और
वो मैंने भी आ, मेरा जो पहला tattoo था फिफ्थ में था, मैंने अपना पहला tattoo फिफ्थ में करवाया था। और वो यहाँ पे मैंने भी ओम भी बनाया था, <laughs> मैंने भी ओम ही बनाया था वहाँ पे।
तो ये उस ओम से लेके आज तक जो अभी जो ओम आ रहे हैं बड़े स्टाइलिश, और मन करता है कि काश मेरे शरीर पे भी ये गुदा हो, तो क्या सफर है उसके पीछे?
मेरे को एक्चुअली टैटूज का जो शौक था वो बचपन से ही था, ठीक है। तो पहला tattoo जो मेरा था वो फिफ्थ क्लास में मैंने tattoo करवाया था। तो उस tattoo से लेके मुझे घर पे बहुत मार पड़ी थी। तो उसके बाद जब मेरी शादी हो गई, दो हज़ार सोलह में मेरी शादी हुई थी, तो उसके बाद ये मैडम आए हमारी लाइफ में।
गाइस जैसे रूपाली मैम से आप मिले, वो कैमरा पे नहीं आना चाहते, चलो नेक्स्ट टाइम हम पीछा नहीं छोड़ेंगे इनका, मिलाते रहेंगे, दिखाते रहेंगे। तो अभी भी अब हम बात कर रहे थे दो हज़ार सोलह में आपकी शादी हुई।
हाँ, तो उसके बाद जब शादी हो गई
सो गाइस ये रूपाली मैम है, आ, शायद तो नहीं कैमरा शायद तो नहीं बोल सकता, बट आज इनका मूड नहीं है। मैम कैसे हैं आप?
गुड।
चलो मैम आपसे बात करेंगे, अभी हम अभी भी ऐसे कंटिन्यू रख रहे हैं। कैसा सफर रहा दो हज़ार सोलह में जब आपकी शादी हुई उसके बाद?
तो हम हम दोनों की सोच, जब शादी होगी तो दोनों की सोच एक जैसी ही थी। तो मेरे को भी बचपन से टैटूज का बहुत शौकीन था, तो हम दोनों ने बैठ के इस बात के बारे में डिस्कस किया कि नहीं यार टैटूज के बारे में सोचते हैं कुछ। तो फिर उसके बाद रूपाली ने, ये रूपाली को गॉड गिफ्टेड है, रूपाली ने बहुत ही इसके लिए प्रैक्टिस की है और मैंने रूपाली को अपनी पूरी बॉडी दी हुई थी प्रैक्टिस करने के लिए।
वाह, मतलब आपने आपको पूरा सौंप ही दिया, जो करना करो, like a black black board permanent marker.
कर लो, प्रैक्टिस कर लो, प्रैक्टिस कर लो। ये आप लोगों का प्यार है कि जो मैं यहाँ तक अभी आपकी स्पोर्ट्स है, यहाँ तक अब मैंने सब कुछ जो अर्न किया है सब अपने दम पे किया। तो बहुत बहुत thank you सबको यार, बस ऐसी सपोर्ट बनाए रखो।
बिल्कुल ऐसी बनी रहेगी, भगवान की कृपा आप पे है। और सबसे बड़ी बात ये कि आपके बेटर आप बिल्कुल आपके साथ हैं, सपोर्ट हैं, पिलर हैं। तो ये जोड़ी मैं यही कहूंगा भगवान से कि ये दिन रात और तरक्की करे। भैया बात करते हैं आपकी ब्लॉगिंग की, तो आप मोटो ब्लॉगर हैं।
सर मैं मोटो व्लॉगर हूँ भी हूँ, नहीं भी हूँ, मैं लाइफस्टाइल व्लॉग भी करता हूँ कभी कभी, बट लेकिन मेरे को व्लॉगिंग के साथ साथ रहते रहते मुझे अपना दूसरा काम भी देखना पड़ता है, जो कि मैं व्लॉग डेली नहीं कर पाता हूँ, ठीक है। तो मेरा अपना एक अलग से एक काम और है सब्जी का नरवाल मंडी में, तो बाकी मैं उसमें भी बिजी होता हूँ। रात को मुझे तीन बजे उठना पड़ता है।
अरे यार मैं कभी सोच ही नहीं सकता था कि ये बंदा सब्जी का काम भी करता है। ये मेरे लिए हैरानी की बात है, हो सकता है व्यूअर्स के लिए भी जो नहीं जानते इनको, उनके लिए भी ये बहुत ऐसी बात होगी यार ये ये बंदा। एनीवे अच्छा लगा सुन के।
ये ये हमारा फैमिली बिजनेस है
और ये तीन बजे उठते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ये बंदा तीन बजे उठता है, सही में भैया।
बिल्कुल, पापा का अपना अपना बिजनेस है, नरवाल मंडी में अपनी शॉप है।
तो गाइस आपको पता है कि यहाँ पे मैं आपको दिलवाता हूँ डिस्काउंट। यहाँ पे तो हम इनसे बात करेंगे जो भी आप tattoo या बनवाना है।
सब्जी में भी डिस्काउंट मिलेगा और tattoo में भी, हर जगह।
तो अभी भी अभी एक स्टोर तो आपका जो वर्क स्टेशन बोल सकते हैं, क्या कहते हैं वर्क स्टेशन, studio, tattoo studio एक आपका है लक्ष्मी नारायण मंदिर गांधीनगर, दूसरा आपका एक और भी है, उसके बारे में बताएं।
स्टूडियो कहते हैं उसको, tattoo studio छन्नी में था, वो बंद हो चुका है इस टाइम पे। एक्चुअली कोई प्रॉब्लम आई थी हमारी लाइफ में, रूपाली के साथ किसी ने की थी यहाँ पे बदतमीजी, तो वो पहले भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा हुआ था कि उस
गाइस ये चीज जो है कि कुछ आर्टिस्ट के साथ जो बदतमीजी होती है ना, तो ये नहीं सहन करता कोई भी।
तो उसी के रिलेटेड मैंने अपना सारा जो था वहाँ पे मेरे को बहुत ही नुकसान हुआ, तो वो सब वो स्टूडियो बंद कर दिया था। तो उसके बाद उसके ऊपर केस एफ I R भी फाइल की थी, तो वो अभी तक अंदर है। तो बहुत अच्छा हुआ उसके साथ, बहुत बुरा किया उसने किया। हम बेशक काम हमारा अच्छा आ रहा है, सब कुछ क्लाइंट अच्छे हैं, मेरे क्लाइंट दूर दूर से भी आते हैं, कोई भदरवा, डोडा, हर जगह से, कोई फॉरेन से भी आते हैं। तो उसके बाद ये चीज़ें मतलब कि किसी को हेट करना, हेट करने का मतलब ये नहीं है कि आप किसी की दुकान पे आके किसी को टॉर्चर करोगे, ठीक है। तो उसके रहते हुए मुझे भी बहुत नुकसान हुआ, तो बहुत दुख की बात है कि हमारे जम्मू शहर में भी ऐसी चीज़ें होती हैं।
सो गाइस ये मैं भैया ना शौक मतलब आपको बता के ये एक अवेयर कर दिया कि इस तरह भी होता है और इस चीज़ों से बचना चाहिए, क्योंकि कानून सबके लिए, और अगर आप ऐसी मिसबिहेव करेंगे किसी भी स्टूडियो में, किसी भी आर्टिस्ट कहीं भी, तो उसका अंजाम आपको आपके सामने बता दिया है कि अभी तक वो बंदा जेल में है। सो भैया आगे फ्यूचर में फर्दर क्या प्लान्स हैं आपके?
सर फ्यूचर में प्लान तो यही है कि बस कि एक बहुत ही अच्छे स्केल पे इस काम को लेके जाना है। तो मैंने ये काम बहुत ही छोटी स्केल से शुरू किया था, जब मेरे पास कुछ भी नहीं था, तो मैंने ये काम अपने दम पे पूरा, मेरे पास एक गाड़ी थी उसको सेल आउट करके ये काम मैंने स्टार्ट किया था, पूरी इसकी इन्वेस्टमेंट जितनी भी सब कुछ की। तो यहाँ से मैं यहाँ हुआ हूँ, तो इन सब आपके प्यार से।
Thank you so much. कुछ मैसेज व्यूअर्स के लिए।
और मैंने अपनी लाइफ में बहुत ही मेहनत की है। मैं चाहता हूं कि वो मेहनत हर एक बंदा करे, क्योंकि आज के टाइम पे बच्चे जो हैं वो अपने माँ बाप को बहुत तंग करते हैं, ये लेके दो वो लेके दो। तो बच्चों मेहनत करो, मेहनत करके जो चीज लोगे ना, अपने दम पे लोगे तो पता लगेगा कि क्या चीज होती है।
Thank you so much इतना खूबसूरत मैसेज देने के लिए, अवेयर करने के लिए कि हिम्मत करो तो सब पॉसिबल है। एग्जाम्पल आपके सामने देख रहे हैं। अपना घर का काम जो है सब्जी का नरवाल मंडी में वो तो है ही है, उसके बाद एक सपना देखा और उस सपने को आज एक विशाल रूप इन्होंने दिया और आगे ये रुकेंगे नहीं, थमने वाले नहीं, इनको मैं जानता हूँ अच्छी तरह से। ये अब डिओ जो है ना हस्बैंड वाइफ, तो बेस्ट विशेज है मेरी तरफ से आपको। चलते चलते एक चीज आपसे और पूछना, चलो आपसे बहुत बातें होगी, मैम से बात करते हैं, क्योंकि जो मेन डिजाइनर है, माइंड बिहाइंड, वो कहते हैं कि एक मास्टरमाइंड, और हर कामयाब व्यक्ति के पीछे, पर्सन के पीछे जो एक सोर्स होता है, आप उनसे मिलेंगे।
मास्टरमाइंड।
सो गाइज अभी जानते हैं कि रूपाली मैम कहाँ की रहने वाली। मैम आप दिल्ली से कहाँ से हैं?
जम्मू से।
सच में ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि लगता नहीं जम्मू से हैं और इतने खूबसूरत डिजाइनिंग ये करते हैं ना Tattoo की, तो यही लगता है कि कहीं बाहर से।
हाँ जी हाँ जी।
तो मैम सफ़र कैसा रहा? आपने ये आपको शौक था या फिर आपने कुछ ट्रेनिंग की है क्या, किस तरह के, और उसके बाद वही आप प्रोफेशन बन गया?
नहीं, शौक था। हाँ बिल्कुल।
और अभी भैया जैसे हम बात कर रहे थे इनको भी था,
मेरे को इतना शौक नहीं था मतलब जितना ज्यादा इनको था।
मतलब आपने उनके सपने को फुलफिल किया, पूरा किया, सपोर्ट करी अब तक। तो ठीक है मैम, बहुत अच्छा काम चल रहा है। कुछ मैसेज यंग जनरेशन के लिए जिनको अभी थोड़ा सा डाउट होता है कि ये यार ये बॉडी के लिए हानिकारक तो नहीं है, डेंजरस तो नहीं है अगर हम Tattoo बनाते हैं।
नहीं, डेंजरस तो नहीं है।
तो जो चीज़ आप चाह रहे थे, मैं चाह रहा था, वो एक ही फ्रेम में आगे हैं दोनों। तो मैम बहुत शाही हैं, ये मैं आपको बता दूं, बड़ा कहने के बाद ये आया सामने। आपसे पूछना चाहूँगा कि कुछ लोगों का अभी भी वहम होता है कि हम Tattoo बनवा लें और ये काफ़ी डेंजरस होता है बॉडी के लिए, क्या ये सही है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मेरी भी Tattoo जो बॉडी है मैक्सिमम नियर अबाउट कोई सिक्सटी परसेंट टैटूड है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, मेरे को तो कोई प्रॉब्लम नहीं आई।
हाँ वो देख चुका हूँ।
तो कहते हैं ना कि एक बहाना बनता है, जब होना होना तो कुछ भी ऐसे भी हो जाएगा। तो Tattoo बनाने का ऐसा कुछ प्रिकॉशन नहीं है, Tattoo बनाने से कुछ नहीं होता है। अगर आप अच्छी हाइजीनिक टोटल हर चीज़ आप देख सुन के यूज़ करें तो ठीक है। इसमें भी वो चीज़ें होती हैं, ठीक है, वो प्रिकॉशंस में अगर Tattoo के अगर आप नया Tattoo करवाया है, अगर आप उसके प्रिकॉशंस ठीक से ले रहे हो तो कभी आपको लाइफ में कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। अगर आपने Tattoo के प्रिकॉशंस नहीं लिए, अगर आपके शरीर में जख्म दिया है, जख्म को आपने हील करने के लिए लगा लिया तेल या वैसलीन, तो कैसे Tattoo रिपेयर होगा आपका? ये प्रॉब्लम्स आती हैं बाद में। तो यहाँ पे कोई तेल वैसलीन वाला काम नहीं है, यहाँ पे सिर्फ जो Tattoo की रिपेयरेशन होती है वो पूरी मेडिकेशन से के साथ होती है। यहाँ पे
अगर हम आपका Tattoo बना रहे हैं तो केयर करना आपका भी तो काम है।
ओके मैम, एक चीज़ आपसे और पूछना चाहूँगा, is it painful? ये भी माइंड में आता है कि नहीं Tattoo बनाना दर्द होगी बॉडी में।
नहीं, फर्स्ट टाइम तो सबको पेन होती है।
ऐसा नहीं है, Tattoo बनाने का जिसको क्रेज होगा ना तो उसको पेन बिल्कुल नहीं होगी, वो उसके लिए ये एक
हाँ, और चुप कर जाओ, फर्स्ट टाइम सबको पेन होती है, जब सेकंड टाइम आप बोलते अब तो पेन बिल्कुल पेन ही नहीं हो रही है।
जो सेकंड टाइम तो उनकी एडिक्शन हो जाती है कि नहीं एक Tattoo हुआ तो दूसरा तो होना ही चाहिए अब तो,
भैया मैंने ना गोवा से ये बेटे का नाम लिखवाया था, तो मेरे माइंड में यही चल रहा था, मैं वही क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि पता नहीं कितनी पेन होगी, बट वो गुदगुदी हुई मेरे को, एक वाइब्रेशन है टिकलिंग।
बस वैसा ही होता है, टिकलिंग टिकलिंग सी फील फील होती है बस।
हाँ, तो उसके बाद भैया कुछ और मेरे व्यूअर्स के लिए या आप बताना चाहेंगे कुछ जो आप दे रहे हैं सर्विस?
अच्छा, जो आपके रेफरेंस से हमारे पास Tattoo करवाने आएगा उसे मिलेगा fifty percent discount,
So guys,
और वैलेंटाइन डे को भी तो।
और वैलेंटाइन डे पे मिलेगा कपल कपल Tattoo को buy one tattoo get one tattoo free.
और हाँ, एक बंदा करवाएगा दूसरे के।
ये सिर्फ आपके लिए,
Thank you, thank you so much. So guys आप देख लीजिए, आप जानते हैं इनको बताने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसी पर्सनैलिटी है जम्मू।
ये ऑफर रहेगा सिर्फ कपल्स के लिए।
तो अभी वैलेंटाइन डे आ रहा है नज़दीक, तो आपको क्या करना है, आप रेडी हैं तो अपने पार्टनर को भी रेडी कीजिए, tattoo एक बनवाएगा और दूसरा दूसरा उसी के साथ कॉम्प्लीमेंट मिलेगा इन दोनों की तरफ से।
प्यार भरा tattoo बना लीजिए कोई।
Thank you so much, मिलते हैं जल्दी नए ब्लॉग के साथ। सो गाइज अभी चाहूँगा इजाज़त, तो जल्दी से अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, जिसका नाम है Jammu and Kashmir Market. इसमें हम आपको लेके चलेंगे Jammu and Kashmir Market और दिलवाएंगे आपको ढेर सारे डिस्काउंट और दिखाएंगे आपको नई नई शॉप्स, स्टोर्स, स्टूडियोज और बहुत कुछ। Thank you so much.